हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं आगे हूँ और एक नए वीडियो के साथ। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे BGMI और pubg मोबाइल के अंदर ROYALE ADVENTURE इवेंट या फिर ROYAL ADVENTURE game को कंप्लीट कर सकते हो, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा ये एयर ड्रॉप्स मिलेंगे और इन एयर ड्रॉप्स के थ्रू आप ये बहुत सारे रॉयल पास के अंदर जो रिवॉर्ड्स होते हैं इन्हें कलेक्ट कर पाओगे। तो आप बस इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहो, मैं सब कुछ डिटेल में आपको ROYAL ADVENTURE game के बारे में बताऊंगा। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल नोटिफिकेशन भी ऑल पर सेट कर दे और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। तो आपको हर मंथ के रॉयल पास के अंदर जब आप ये फोर्थ नंबर के सिंबल के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ आपको ROYAL ADVENTURE दिखाई देगा और इस ROYAL ADVENTURE के अंदर आप देख सकते हो आपको हर सीजन में ऐसे बहुत सारे रिवॉर्ड्स दिखाई देंगे। तो फर्स्ट वाला ये आउटफिट है जो हमें 650 एयर ड्रॉप्स में मिल रहा है। फिर नेक्स्ट यहाँ एक बिजॉन की स्किन है जो 300 एयर ड्रॉप से मिल रही है। तो ये एयर ड्रॉप आपको कहाँ से मिलेंगे मैं अभी आपको बताता हूँ। तो आपको यहाँ टैप टू स्टार्ट के ऊपर क्लिक करना है, फिर यहाँ आपको ये ROYAL ADVENTURE का गेम दिखाई देगा। तो इस गेम के अंदर आपको ये एयर ड्रॉप्स मिलेंगे और अगर आपको ये ज़्यादा से ज़्यादा एयर ड्रॉप्स कलेक्ट करने हैं तो आपको ये गेम 50 RP कंप्लीट होने के बाद ही खेलना है। अगर आप ये वीडियो सीजन के स्टार्टिंग में या फिर रॉयल पास के स्टार्टिंग में देख रहे हो तो फिर आप अपना 50 RP कंप्लीट कर लो, फिर उसके बाद ही आपको ये गेम खेलना है, क्योंकि 50 RP कंप्लीट होने के बाद हमें ये ऐसे RP पॉइंट्स मिलते हैं। आप देख सकते हो 584। तो फिर आपको ये एक्स्ट्रा ऐसे RP पॉइंट जमा करने हैं, तो आप इन्हें कहाँ से जमा कर सकते हो? तो आप RP मैच टाइम से कलेक्ट कर सकते हो। अगर आपका कंप्लीट नहीं है तो इसे कंप्लीट करके यहाँ से RP पॉइंट्स ले लो, या फिर आप वीक 1, वीक 2, वीक 3, वीक 4 के अंदर जो भी आपके इनकम्प्लीट मिशन है उनसे भी आप ये ले सकते हो, या फिर होम स्क्रीन पर आपको मिशन के ऊपर क्लिक करना है, फिर यहाँ लेफ्ट साइड में आपको वीकली एक्टिविटी दिखाई देगी, तो यहाँ भी आपको RP पॉइंट्स मिलेंगे। तो ऐसे आपको ये RP पॉइंट्स कलेक्ट करने हैं, क्योंकि वो ROYAL ADVENTURE game खेलने के लिए हमें RP badges लगेंगे, तो वो RP badges आप इन RP पॉइंट से कलेक्ट कर सकते हो। आप यहाँ देख सकते हो ये गेम खेलने के लिए हमें ये RP बैचेस लगते हैं, तो आप ये RP बैचेस यूसी से खरीद सकते हो। पर मैं आपको कहूँगा कि यार आपको यूसी से खरीदने की ज़रूरत नहीं है, जो आपके एक्स्ट्रा RP पॉइंट्स है उनसे आप इन्हें खरीद सकते हो। तो उसके लिए आपको थर्ड नंबर के सिंबल के ऊपर क्लिक करना है, फिर आप यहाँ RP पॉइंट्स के शॉप के अंदर चले आओगे, तो आप यहाँ RP पॉइंट से या कुछ भी ये ले सकते हो। पर मैं आपको कहूँगा आपको ये RP बैचेस खरीदने हैं, तो 12 RP पॉइंट्स के एक बैच मिल रहा है। तो मेरे पास 500 प्लस RP पॉइंट्स है, तो आप देख सकते हो मैं कितना खरीद सकता हूँ। तो टोटल 48 RP बैच मैं यहाँ से खरीद सकता हूँ और आपको भी ऐसे ही करना है, जो भी आपके बचे हुए RP पॉइंट्स है उनसे आप ये खरीद लो।
और दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार एक लाइक ज़रूर कर देना। और आपको ये बताना मैं भूल गया कि ये हमें रॉयल पास के अंदर भी मिलते हैं, तो कुछ लेवल्स के ऊपर आप यहाँ देख सकते हो। तो लेवल टू पर ऐसे छः मिलते हैं, फिर लेवल आ, कौन सा है ट्वेंटी फाइव पर ये छः मिलते हैं, ये बारह हो गए, आ, फिर थर्टी फाइव पर ये छः मिलते हैं, अठारह, और ये छः, तो टोटल ट्वेंटी फोर शायद हमें यहाँ से मिल जाते हैं। और उसी के साथ हमें RP badge के कुछ वाउचर्स भी मिलते हैं जो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो जब हम टैप टू स्टार्ट के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ आपको ऐसे नीचे कुछ डायल दिखाई देगा वन टू थ्री, और ये डायल को घुमाने के लिए हमें RP बैचेस लगेंगे। तो यहाँ एक RP बैच दिखा रहा है क्योंकि हमें वो RP बैचेस मिले थे रॉयल पास के अंदर। तो पहला स्पिन हम एक RP बैच से कर सकते हैं। तो टोटल मेरे पास 75 RP बैचेस है। तो फिर अभी हम स्टार्ट के ऊपर क्लिक करते हैं तो यह हमें कुछ डिस्काउंट मिलेगा क्योंकि मैंने आपको बताया था कि हमें वो RP बैच के वाउचर्स मिले हैं जिससे हम स्टार्टिंग में एक से ही स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं अभी इसे यूज़ करता हूँ, ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो आप देख सकते हो डायल घूम गया है और मैं एक से एडवांस हो गया हूँ। तो जब मैं यहाँ आ जाऊँगा, एक से जब मैं एडवांस हो जाऊँगा तो यहाँ हमें दो ऑप्शन दिखाई देंगे। तो फर्स्ट ऑप्शन है advance directly और सेकंड है advance safely. तो अगर आप एडवांस डायरेक्टली के ऊपर क्लिक करते हो जो कि फ्री होता है तो फिर आपको RP बैचेस नहीं लगेंगे, फिर वो डायल अपने आप घूमेगी। अगर आपको अच्छा पॉइंट मतलब नंबर मिला तो फिर आप आगे जाओगे, अगर आपको नहीं मिला तो फिर आपको सिर्फ एक ही एयर ड्रॉप मिलेगा और जो भी एयर ड्रॉप्स थे वो सारे निकल जाएंगे। तो अभी मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ। तो मैं अभी एडवांस डायरेक्टली के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ वो आपको दिखाएगा जो भी मैंने आपको बताया है। फिर जब मैं ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये डायल अपने आप चलेगी विदाउट RP बैचेस। और आप देख सकते हो मैं फेल हो गया हूँ और मेरे सारे सप्लाई चले गए और मुझे सिर्फ एक ही एयर ड्रॉप मिला है। और आपको मैं बता दूं, आपको ये कभी भी यूज़ नहीं करना है। एडवांस डायरेक्टली का फंक्शन कभी भी यूज़ मत करो, ये वेस्ट ही है, आपका सब एयर ड्रॉप चला जाएगा। तो अभी हम फिर से स्टार्ट के ऊपर आ गए हैं। तो अपने पास अभी भी एक RP बैच का वाउचर है तो उसे यूज़ करते हैं। तो एक RP बैच से हम फिर से स्टार्ट कर पाएंगे। तो अभी मैं ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो एक से मैं एडवांस हो गया हूँ। तो फिर से आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे। तो इस बार आपको advance safely के ऊपर ही क्लिक करना है। मैंने आपको वो प्रैक्टिकली दिखाने के लिए मैंने एडवांस डायरेक्टली के ऊपर क्लिक किया था, पर आपने देख ही लिया कि सारे एयर ड्रॉप चले जाते हैं। तो आप ये एडवांस डायरेक्टली का बटन कभी भी यूज मत करना क्योंकि ये गेम मैं बहुत बार खेल चुका हूँ और एक्सपीरियंस से ही मैं आपको बता रहा हूँ। तो अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा एयर ड्रॉप कलेक्ट करने हैं इस गेम के अंदर तो अभी जो मैं आपको बताऊंगा आपको वैसे ही फॉलो करना है। तो अभी मैं स्टार्टिंग से स्टार्ट करता हूँ तो ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ तो एक से मैं एडवांस हो गया हूँ। तो यहाँ हमें एडवांस सेफली ऑप्शन के ऊपर ही क्लिक करना है क्योंकि अगर हम एडवांस सेफली ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो अगर हम फेल भी हो गए तो भी अपने एयर ड्रॉप्स कम नहीं होंगे। तो अभी मैं एडवांस सेफली ऑप्शन के ऊपर क्लिक करता हूँ, आपको भी ऐसे ही करना है।
आप देख सकते हो मैं लॉस्ट हो गया हूँ, पर कोई बात नहीं, अपने सप्लाईज नहीं जाएंगे। और यहाँ नीचे आप देख सकते हो कि एक येलो डॉट फील हो गया है और वहाँ लिखा भी है कि दो अटेम्प्ट्स के बाद जब आप थर्ड अटेम्प्ट करोगे तो गारंटेड आपका एक, दो या तीन कुछ ना कुछ तो निकलेगा ही, जिससे आप आगे जाओगे। तो अभी आपको फिर से एडवांस सेफली के ऊपर ही क्लिक करना है। तो आप देख सकते हो मैं फेल हो गया हूँ, पर कोई बात नहीं, अभी मैं अगर क्लिक करूँगा तो कुछ ना कुछ नंबर निकलेगा ही। तो आपको भी ऐसे ही करना है, पहले जब आप स्टार्ट से स्टार्ट करोगे तो फिर उसके बाद एडवांस सेफली पर क्लिक करो, फिर से आप एक बार एडवांस सेफली पर क्लिक करो और लास्ट में भी आप एडवांस सेफली पर ही क्लिक करना। तो अभी आप देख सकते हो मैं एक से आगे आ गया हूँ। तो इस स्टेज पर जब आपको एडवांस सेफली के ऊपर ऐसे पंद्रह RP badges दिखाई दे तो फिर आपको आगे नहीं खेलना है। जो भी आपके एयर सप्लाईज वो आपको कलेक्ट कर लेने हैं, क्योंकि अगर आप उसके आगे खेलने जाओगे तो आपका कुछ नहीं निकलेगा, आप फिर से पीछे चले जाओगे। तो फिर से आपको गेम स्टार्ट करना है, आपको ऐसे ही खेलना है, फिर आपको स्टार्ट के ऊपर क्लिक करना है, फिर एक से आप एडवांस हो जाओगे या फिर दो से भी हो सकते हो, पर वो रेयरली होता है, मतलब सौ में से एक चांस। फिर से यहाँ आपको एडवांस सेफली ऑप्शन दिखाई देगा तो आपको उसके ऊपर क्लिक करना है, फिर आप आगे भी जा सकते हो या फिर फेल हो सकते हो। तो आप देख सकते हो फिर से आप पंद्रह आगे है तो आपको फिर से कलेक्ट के ऊपर क्लिक करना है और आपको वो कलेक्ट कर लेना है। तो अभी आपके मन में एक सवाल आया होगा कि यार मैं हम पंद्रह के ऊपर अगर क्लिक करें तो हम थोड़ा और आगे जा सकते हैं, तो ऐसा नहीं है दोस्तों, इसलिए मैंने आपको कहा कि मैंने ये गेम बहुत बार खेला है। तो अभी मैं आपको लाइव प्रैक्टिकली दिखाता हूँ। आप देख सकते हो छः से मैं आगे गया, फिर से मैं छः से एडवांस सेफली पर क्लिक करता हूँ तो मैं फेल हो गया हूँ। फिर से हम एडवांस सेफली पर क्लिक करते हैं तो फिर से फेल हो गए हैं और फिर से एक बार दबाता हूँ तो आप बस देखते जाओ, जो आपके मन में सवाल होगा वो आपका चला जाएगा। तो अभी देखो यहाँ पंद्रह आ गया है, तो मैं जब पंद्रह के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप ये खुद देख सकते हो मैं फेल हो गया हूँ और आपके साथ भी ऐसा ही होगा। इसलिए जब आपको यहाँ एडवांस सेफली के ऊपर छः दिखाई देगा, मतलब छः RP badges से एडवांस सेफली होगा, तब तक ही आपको करना है और इसे कलेक्ट कर लेना है। तो जो मैंने आपको टिप्स बताए हैं वैसे ही उनको फॉलो करो, आपको ज़्यादा से ज़्यादा एयर ड्रॉप यहाँ से मिल जाएंगे। तो अभी मैं कुछ रैंडम आपको करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हो मैं advance directly के ऊपर क्लिक करता हूँ और देखते हैं हम आगे जाते हैं या नहीं। तो आप देख सकते हो हम नहीं आगे जा रहे और हमें सिर्फ एक ही एयर ड्रॉप मिल गया है। तो इसलिए मैंने आपको डिटेल में सब कुछ समझा दिया है आपको क्या करना है। आपको छः से पहले स्टार्ट करना है और अगर आपको एडवांस सेफली दिखाई दे छः RP badges से तो फिर यस करना ही, नहीं दिखाई दे तो फिर आपको कलेक्ट कर लेना है। तो अभी मैं ये कलेक्ट कर लेता हूँ। तो आपको भी ऐसे ही करना है और ये ज़्यादा से ज़्यादा एयर ड्रॉप यहाँ से कलेक्ट कर लेने हैं, क्योंकि आप अगर आप आगे जाने की कोशिश करोगे तो वो आगे नहीं जाएगा, क्योंकि वो एल्गोरिदम ही ऐसे सेट करके रखा है। अगर ये एल्गोरिदम ईजी रहता तो फिर हर कोई यहाँ से फ्री के रिवॉर्ड्स कलेक्ट कर पाता, फिर यूसी की तो ज़रूरत ही नहीं रहती थी इस गेम के अंदर।
तो इसलिए इन्होंने कुछ ऐसे सेट करके रखा है। तो मैंने आपको जो बताया है वही आप फॉलो करो। तो अभी हम ये सारे यूज़ कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो मैं फिर से ये कलेक्ट कर लेता हूँ। मैं एडवांस सेफली पे ऊपर क्लिक नहीं करूँगा क्योंकि मुझे पता है नहीं मिलेगा कुछ। तो मैंने अपने सारे RP badges को यूज़ कर लिया है और टोटल मैंने 89 एयर ड्रॉप्स को कलेक्ट किया है। तो मैं और ज़्यादा भी कलेक्ट कर सकता था अगर मैं उस ट्रिक को फॉलो करता, पर आपको दिखाने के लिए मैं ये रैंडमली खेला हूँ, एडवांस डायरेक्टली के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा क्लिक किया हूँ। तो आप यहाँ से ये क्रेट ओपन कर सकते हो जो कि है 14 एयर ड्रॉप से, या फिर आप यहाँ से ये स्क्रैप ले सकते हो या फिर प्रीमियम के कूपन। तो आप इनमें से कौन सा भी यहाँ से ये ले सकते हो। और आपको जो एयर ड्रॉप्स मिलते हैं आपको वो उस रॉयल पास के अंदर ही यूज़ कर लेना है, क्योंकि ये टाइम लिमिटेड होता है, कुछ टाइम रिमेनिंग यहाँ लगा हुआ होता है, तो वो जल्दी से यूज़ कर लेना। तो दोस्तों होप आपको ROYALE ADVENTURE पूरा डिटेल में समझ आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो यार एक वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और चैनल पे पहली बार आए तो यार चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना इसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। मिलता हूँ मैं आपको अगली वीडियो में। Till then see you, bye bye, thanks for watching.